मतलब जब यूट्यूब पे रहना ही है इतने टाइम तक हैं, 2017 से बैठे हुए हैं, तो फिर तीन साल आगे की प्रिडिक्शन करके भी तो मज़ा ही आने वाला है। तो yes so champions of the world, मैं हूं 3dxchetan एंड यस आज हम ऐसे अभी जो वर्ल्ड चैंपियंस या फिर बड़े सुपरस्टार्स इस समय wwe के या फिर बेस्ट रेसलर्स जो हैं उनको देखने वाले हैं और उनकी प्रिडिक्शन देखने वाले हैं कि हाँ भैया वो 2025 तक किधर होंगे, क्या होगा उनके साथ या क्या कर रहे होंगे, एंड will review actually कि एक्चुअली में वो होगा भी या नहीं, और अपने थॉट्स भी देंगे। आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, दो तीन चीज़ें हम छोड़ देंगे। तो स्टार्ट करते हैं नंबर वन से, जो कि इन्होंने रखा है cody rhodes. तो सबसे पहले तो मैं क्या करूंगा, जो भी नाम आएगा पहले तो मैं उनकी एज चेक करूंगा, because भाई बॉबी लैशली का जब से मेरे को एज पता चली है ना, मैं अब किसी पे भरोसा नहीं। भाई वो बंदा किसी भी एंगल से फोर्टी प्लस का तो नहीं लगता, ऐसा लगता है कि वो अभी होगा अपने ट्वेंटी फिफ्थ या थर्टीज में यार, लेकिन forty plus that is crazy bro. तो cody rhodes का जो इन्होंने प्रेडिक्शन करी है बेसिकली वो वर्ल्ड चैंपियन के तौर पे करी है कि हाँ 2025 में वो हमें एज वर्ल्ड चैंपियन बनते दिखाई दे रहे होंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि पहली बार बनेंगे इतने टाइम के बाद, बट उस टाइम पे उनके पास चैंपियनशिप होगी, जो कि काफी अच्छी प्रेडिक्शन है कंसिडरिंग कि cody rhodes की एज इस समय 36 की है। And if I remember correctly उन्होंने किसी इंटरव्यू में भी कहा था कि अगर उन्हें दोबारा से डायरेक्टर रोल या फिर वाइस प्रेसिडेंट बैक स्टेज का रोल अगर करना होगा तो वो 45 की एज में जाके सोचेंगे, अभी तो वो लड़ने आए हैं। तो तीन साल के बाद वो 39 के होंगे, which is a good age for a world champion I believe. And Cody Rhodes का जिस तरह से ये रन रहा है, जिस तरह से अभी रिटर्न भी करेंगे भयंकर वाले रॉयल रंबल के आसपास, you can pretty much assume कि नेक्स्ट तीन साल तो छोड़ो, हो सकता है कि नेक्स्ट पांच साल भी cody rhodes के नाम रह सकते हैं। It is just like Seth freaking Rollins, बंदे ने क्या डोमिनेट किया 2014 से लेके 2021, सॉरी 2022 चल रहा है अभी, आठ साल तक सेथ रॉलिंस you know उस टॉप थ्री के लिस्ट में रहा है। तो वैसे अगर हम cody rhodes के लिए भी अगर अज्यूम करें then there is a good chance कि वो वर्ल्ड चैंपियन हो सकते हैं उस टाइम पे। तो मेरी प्रेडिक्शन या फिर भी सेम रहने वाली है that Cody Rhodes with the world title. Next up is yes yes yo so fresh yo Sasha Banks yo. Sasha Banks का तो देखो अभी तो रिपोर्ट्स भी नहीं आ रही आजकल, मतलब जब से ये हेल इन अ सेल और डबल और नथिंग और ये सब पेपर व्यूज हुए हैं ना, पता नहीं Sasha Banks एंड नियोमी के बारे में के न्यूज़ वाले भूल ही गए। <laughs> मुझे पता है क्या लग रहा है, जैसी कोई न्यूज़ रिपोर्ट्स आनी बंद हो जाएगी ना, फिर निकलेगी साशा एंड नियोमी की ओ my god huge update, Sasha Banks just open her Instagram <laughs> and started surfing. Bro that is not a news, but anyways उन्होंने जो इसके लिए प्रेडिक्शन रखी है वो ये कि Sasha Banks on AEW 2025 में। Now the best thing is they are assuming कि ऑल एलीट wrestling जो है 2025 तक टिकने वाली है, which is a great prediction. I I give it a 10 out of 10 on that. But Sasha Banks on AEW is a little bit of stretch. I I don't think so कि Sasha Banks is going to the place जहां पर किएरा होगन होगी। किएरा होगन और Sasha Banks का अगर आपको कनेक्शन नहीं पता then very good, आप बहुत अच्छी जगह पे रह रहे हो, कोई ज़रूरत नहीं है ये सब चीज़ें जानने की। एंड the thing is कि Sasha Banks का जो मेरे को लगता है कि लाइक लोग एग्जांपल देते हैं डैनियल ब्रायन और इन सब का, but Daniel Bryan is not into acting और सम अदर फील्ड। डैनियल ब्रायन के जो ब्लड में है वो प्रो wrestling है, और प्रो wrestling की हर क्राफ्ट, फिर चाहे स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट हो या फिर इन रिंग स्टाइल हो, वो हर जगह से you know अपने आप को उसमें इन्वेस्टेड रखना चाहते हैं। बट sasha banks के केस में ऐसा नहीं, मेरे को लगता है कि उनका एक्टिंग की तरफ यानी कि जो दूसरे मीडिया प्लेटफॉर्म्स है ना उनकी तरफ ज़्यादा अटेंशन है। तो I am not assuming कि वो बंदी ऑल एलीट wrestling में देखने को मिलने वाली। माय प्रेडिक्शन is कि sasha banks 2025 में भी wwe के अंदर ही रहने वाली है। Very bold prediction, but it is what it is. By predictions तो अब बोल्ड हो सकती है एक आध। अगले दो नाम एक साथ ले लेते हैं because you know दोनों का सेम ही टाइटल है, AJ Styles and Edge, and दोनों के लिए इन्होंने रखा है रिटायर, यानी कि 2025 तक हमें दोनों बंदे रिटायर होते देखने को मिल जाएंगे। एंड इसमें प्रेडिक्शन करने वाली बात इसीलिए नहीं है because दोनों बंदों ने ओपनली कह दिया है कि इनके पास अब ज़्यादा टाइम बचा नहीं है wwe के अंदर, है ना। तो एक दो साल edge लड़ने वाले हैं और aj styles का भी कुछ ऐसा ही सीन है। तो तीन साल से पहले यानी कि मेरे को ऐसा लगता है कि 2024 या 23 में दोनों सुपरस्टार्स अपनी रिटायरमेंट अनाउंस करते दिखाई दे सकते हैं। बहुत सैड प्लेस होगी, ये बहुत इमोशनल मोमेंट भी हो जाएगा हमारे लिए। Edge के तो केस में शायद इमोशनल मोमेंट नहीं, ए, ए come on don't get me wrong यार, ऑलरेडी इमोशनल हो चुके हैं और उनके लिए हम 2010 में, राइट, सॉरी 2011 में, हाँ 2011 में, तो दो दो बार इमोशनल नहीं होने वाला। चलो ठीक है यार, तुम रेटेड आर सुपरस्टार हो तो हो जाएंगे एक और बार इमोशनल, लेकिन फिर मत करना दोबारा से रिटर्न, ठीक है ना। शॉन माइकल्स की तरह कहीं पता चले बाल कटवा के आ रहे हो और एक बॉच वाले मैच में घुस गए, ना ना ना, अब रिटायर हो रहे हो तो भाई बढ़िया से मैच देखिए। मैं तो कहता हूँ कि तुम दोनों ही मैच लड़ लो और जो हारेगा वो रिटायर हो जाएगा, और क्या होगा उस मैच का नो नो कॉन्टेस्ट में खत्म हो जाएगा, दोनों हार जाएंगे और दोनों रिटायर हो जाएंगे, वो भी बेस्ट हो सकता है। <laughs> नहीं मजाक कर रहा हूँ, wwe को ये बता मत देना आइडिया, वरना वो यही कर देंगे क्योंकि ये सबसे गंदा लग रहा है और जो भी गंदा लगता है उनको वो आइडिया अच्छा लगने लग जाता है। AJ styles and Edge, मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि अरे नहीं मैं चाहता हूँ कि ये और लड़े और लड़े। देखो जब अंदर, अंदर से अगर इच्छा खत्म हो गई है then no need to wrestle, है ना। और aj styles का भी हमने रिसेंट में देखा यार, बंदे मतलब मैंने कभी नहीं सोचा कि aj styles जैसा बंदे के साथ ऐसी you know हरकतें होंगी। अभी हमने देखा किसमें हेल इन अ सेल में भी उनको चोट लगी, उसके पहले भी दो तीन जगह पे चोट लग, लगी थी। तो I think aj styles की शायद अब बॉडी भी जवाब दे रही है कि भाई साहब बहुत हो गया, अब आपको कम करना पड़ेगा ये सब। तो ये I think मेरी प्रेडिक्शन भी यहाँ पर सेम रहने वाली है, AJ Styles and Edge going to be retired before 2025 और during 2025। Next up is the beast Brock Lesnar. Brock Lesnar का बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है because Brock Lesnar की अगर मैं एज चेक करूं तो brock lesnar की एज इस समय 44 है, यानी कि तीन साल के बाद वो 47 के अराउंड होने वाले हैं। तो ब्रॉक लाइक I know कि brock lesnar के केस में एज का उतना नहीं फैक्टर देता है because he is Brock Lesnar, he can go for like maybe 50 plus year, maybe 60 plus तक भी brock lesnar खींच सकते हैं। बट brock lesnar के केस में जो आता है वो उनका दिल आता है because brock lesnar उस पोजीशन पर पहुंच चुके हैं, he is going to do what he wants to do.
उन्हें और किसी चीज़ से मतलब नहीं रहने वाला। अगर उनको अपॉर्चुनिटी दिखेगी कि हाँ भैया मैं ऑडियंस को कुछ दे सकता हूँ, then he is going to do that. But personally speaking I think Brock Lesnar का एरा कहीं ना कहीं अब हमें ख़त्म होते दिखाई दे रहा है। I think एक हमें retirement match definitely you know 2025 से पहले देखने को मिल सकता है brock lesnar का। ए, मतलब 2025 मेरे को लग रहा है कि ऐसा टाइम आने वाला है जिसके बाद से एक्चुअली में न्यू जनरेशन स्टार्ट हो जाएगा, wwe का न्यू एरा स्टार्ट हो जाएगा। And I don't think so कि we are ready for that. We are not ready to lose Brock Lesnar, Roman Reigns, Edge, AJ, इतने बड़े बड़े सुपरस्टार्स भाई कैसे लूज करेंगे। एनीवेज I know कि इन्होंने भी प्रिडिक्शन रिटायरमेंट के लिए रख रखी है, मेरी भी प्रिडिक्शन रिटायरमेंट के लिए। हाउएवर brock lesnar के केस में चाहता हूँ मैं कि यार, यार देखो बस प्लीज़ 50 तक टिक जाओ, मतलब बस 50, ज़्यादा नहीं कह रहा, 3 साल और टिक जाना अच्छा लगेगा। And final superstar is Roman Reigns. तो इस केस में इन्होंने दो रखा है उनके लिए, Hollywood slash part timer. Basically John Cena का स्केड्यूल फॉलो कर सकते हैं roman reigns, यानी कि वो रिटायरमेंट भी नहीं लेंगे, हॉलीवुड में भी चले जाएंगे, you know wwe में दिखाई भी नहीं देंगे, बट देंगे तब जब you know oh my god Roman Reigns is coming, just like John Cena के साथ होता है रिसेंट में। बट ये है कि क्या roman reigns तब मैच जीतेंगे, क्योंकि जॉन सीना के केस में तो ऐसे ही भाई अगर वो बैरन कॉर्बिन जैसे से लड़ रहे हैं तो तो जीत जा रहे हैं, लेकिन बड़े बड़े सुपरस्टार्स से बंदे हार जा रहे हैं। खैर वो तो बाद की बात रहेगी। अगर मेरी प्रिडिक्शन की बात करूं, मेरे को लगता है 2025 तो कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हैं, मेरे को तो लगता है 2023, 2024 शा-, शायद उसके पहले ही बंदा रिटायर मार जाए और हॉलीवुड में हमें बंदा देखने को मिल जाए। And after making this video, इतने सारे सुपरस्टार्स के बारे में बात करने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि यार 2024-25 के बाद wwe कैसा चेंज हो जाएगा यार सिनेरियो, मतलब पूरा फैन बेस चेंज हो जाएगा, है ना, और सारे सुपरस्टार्स नए नए देखने को मिलेंगे। मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अपना ये कदम रखने के लिए दूसरी लाइक जनरेशन में। हमेशा अच्छा लगता है। I know कि डिसअपॉइंटिंग में होता है कि अरे यार ये सुपरस्टार्स छोड़ रहे हैं, but that's part of the life. एक ना एक दिन सबको तो भाई देखो छोड़ना है ही। It is wwe, it is not acting के भैया आप बूढ़े भी हो रहे हो तो भी आप कर सकते हो। That's the disadvantage in wwe. तो यस, मेरी प्रेडिक्शन roman reigns के लिए भी यही रहेगी कि वो भी पहले ही रिटायर हो जाएंगे। आई हेटेड it कि आधे से ज़्यादा तो रिटायर के लिए ही थे। cody rhodes का ही था जो कि वर्ल्ड चैंपियन के लिए था। अदरवाइज सेथ रॉलिंस का भी अगर मेरे को लगता है कि इसमें अगर मैं डालूँ तो सेथ रॉलिंस का भी मेरे को लगता है कि वो भी वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए ही लड़ रहा होगा बंदा। एनीवेज कमेंट्स में डेफिनेटली मैं बताता हूँ आपसे क्या बोलते हैं, जॉन मॉक्सली, एमजेएफ और क्रिस जेरिको, इन तीन सुपरस्टार्स के बारे में आप लिख के बताओ कमेंट्स में कि आपको क्या लगता है ये तीन सुपरस्टार्स 3 साल बाद 2025 में कहाँ होंगे, क्या कर रहे होंगे। कमेंट्स में लिखो। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।